हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आज मैं लेकर के आई हूँ momos की chutney, जिसे veg और nonveg momos किसी के साथ भी खाया जा सकता है। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। हार्डली फाइव मिनट्स में झटपट बनने वाली chutney है। और फाइव मिनट्स तो कहना सही नहीं होगा, दस मिनट में बनने वाली chutney है। तो ये देखिए, इसके अंदर एक कश्मीरी लाल मिर्च और सात से आठ खड़े मिर्च डाले हैं मैंने, और करीबन पाँच टमाटर को बीच से स्लिट कर दिया है और डाल दिया है इसके अंदर। तो ध्यान रखें, इसके अंदर एक कश्मीरी मिर्च जरूर डालें, तभी इसका कलर बहुत ही बढ़िया आने वाला है। इन सबको डाल देंगे और मिर्च और टमाटर अपने अनुसार आप एडजस्ट भी कर सकते हैं। इसको हम बॉयल होने देंगे। तब तक बॉयल होने देंगे जब तक कि टमाटर बिल्कुल सॉफ्ट ना हो जाए, इसके छिलके बिल्कुल अलग से ना दिखने लगें, तब तक हम इसको बॉयल करेंगे। बस इसी स्टेज पे हम क्या करेंगे, इसको निकाल लेंगे और मिक्सी के जार में डालेंगे। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें फ्रेंड्स। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करें। अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो सब्सक्राइब माई चैनल, और अगर आप Facebook से देख रहे हैं तो फॉलो ज़रूर करें और बहुत सारा शेयर करें। तो देखिए, इसी स्टेज पे हम इसको निकाल लेंगे और निकालने के बाद क्या करेंगे, इसका एक फाइन पेस्ट यानी प्यूरी बना लेंगे। बस पानी को हम डिस्कार्ड कर देंगे, इसका पानी को हमें नहीं यूज़ करना क्योंकि टमाटर में ऑलरेडी बहुत पानी है, chutney उसी से पिस जाएगी। तो बस इसका एक फाइन पेस्ट हम बनाकर लाते हैं। ये देखिए, बनी रहिए वीडियो में हमारे साथ। आगे मैं स्पेशल इंग्रेडिएंट बताऊंगी जिससे आपकी ना chutney जो momos की है ना, बिल्कुल बाजार से भी बहुत टेस्टी बनने वाली है। आप बने रहें अंत तक। ये देखिए, तो इस तरीके से हम क्या करेंगे, सारे टमाटरों के हम छिलके इस तरीके से उतार लेंगे बस, और इसका हम एक फाइन पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे। और आने वाली recipe में मैं momos भी शेयर करने वाली हूँ, veg momos भी शेयर करने वाली हूँ। ये देखिए, तो इस तरीके से हम इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे। अब क्या करेंगे, हम कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई को गरम करेंगे और इसके अंदर हम रिफाइंड डालेंगे। ध्यान रहे, यहाँ सरसों तेल का हम यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि सरसों तेल में एक अपना फ्लेवर होता है, वो हम momos की chutney में नहीं लाना चाहते। इसमें हम एक से डेढ़ इंच अदरक यानी जिंजर को कद्दूकस करके डालेंगे। उसके साथ ही लहसुन को बारीक कट के, तो इसमें करीब कम से कम मैंने पंद्रह से बीस लहसुन की कलियां डाली हैं, तो उसको कद्दूकस करके मैंने इसके अंदर डाल दिया है। इसमें हम लहसुन और अदरक को बिल्कुल भी स्किप नहीं कर सकते क्योंकि momos की जो chutney होती है ना, उसकी जान ही होती है लहसुन और अदरक, तो इसको हम स्किप नहीं कर सकते और वरना स्वाद नहीं आएगा। तो इसको सौटे कर लेंगे। इसको बहुत ज़्यादा भूनना नहीं है, मतलब इसको लाल नहीं करना, बस इसको सौटे कर लेंगे। आप ये मान लीजिए एक मिनट ऑलमोस्ट लगेगा इसको सौटे करने में, मैक्स टू मैक्स एक मिनट। उसके बाद जो हमने प्यूरी बनाया था उसको डाल देंगे और स्लो टू मीडियम फ्लेम पे हम क्या करेंगे ना, इसको इसको गाढ़ा होने देंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से हम चलाएंगे। इसको ढकने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी सब कुछ पका हुआ है। सो इसमें हम नमक डालेंगे। तो वो क्या किया ना, मैंने नमक डाल दिया है थोड़ा सा, मिक्सी के जार में लगा हुआ था हमारा ये जो मिक्सचर है तो उसी में नमक थोड़ा सा डाल के और मैंने इसके अंदर डाल दिया। तो अब ये इस स्टेज में जब आ जाएगा ना पकते पकते तो it will take almost four minute three to four minute लेगा। तो थ्री तीन से चार मिनट के बाद ये इस स्टेज में आ जाएगा। तो इस स्टेज में अब हम डालेंगे दो स्पेशल इंग्रेडिएंट्स फ्रेंड्स। ये देखिए, लग रही है ना बहुत टेस्टी, इसका कलर देखो कितना बढ़िया आया है। तो टेबल स्पून है ये हमारे पास, एक टेबल स्पून इसमें सिरका डालेंगे, सिरका यानी विनेगर। तो आपके पास जो भी सिरका हो, वाइट वाला सिरका हो या फिर रेड वाला हो, और एक चम्मच हम डालेंगे इसके अंदर Soy Sauce. ये दोनों ज़रूर डालें, इसको स्किप ना करें, इससे स्वाद भी बहुत बढ़िया आएगा और इसके अंदर ना एक कलर बहुत अच्छा अरोमा भी आएगा और बहुत अच्छा कलर आएगा। बस तैयार है। इस स्टेज पे हम गैस को कर देंगे बंद और उसके बाद कढ़ाई की जो अपनी गर्माई है उसी से ये chutney अपने आप एडजस्ट हो जाएगी। ये देखिए बस।